बंदाउं चरण सरोज गुरू मुदमंडल आगार जहीं सेवत नरहोत हैं भवसागर के पाओ साहिब जग में महान है मेरा साहिब जग में महान है तेरे चरणों में मेरी जान है मेरा साहिब सत्य समान है मैं बंदगी साहिब की करूँ मेरा साहिब ही भगवान है साहिब जग में महान है साहिब बंदगी साहिब बंदगी साहिब मेरा साहिब जगे गुरु हैं बड़े गोबिंद सहीद भई गोबिंद से भी बड़ा कह दिया कर विचार मनमा हैं हर सुम्रे सो बार हैं गुर सुम्रे सो बार कभिरा हर के रूठते गुर की शरने ही जाए कहे कबीर गुरु रूठते प्रभु नहीं होते सहा है कबीर ते नर अन्ध हैं गुरु को कहते और हर रूठे गुरु ठाओर हैं गुरु रूठे प्रभु दो सहजो भाई ने गुरु का महातम सब संतों ने गुरु का महातम बोला क्योंकि संतों नहीं नाम की महमा को जाना सहजो भाई अपनी वाणी में कह रही है गुरु नतजू प्रभुको तर्जदारू गुरु के सम् हरी को ननिहारू कह रहे हैं गुरु और परमात्मा दोनों में से अगर एक छोड़ना है तो परमात्मा को छोड़ दूँगी क्यों हम कह रहे हैं गुरु ने कुटम जाल में घे रही हरी ने कुटम जाल में घे रही गुरु ने कर्टी ममता बे रही कह रहे हैं परमात्मा ने अपनी माया में मुझे फेगा और गुरु ने ममता की वो तर्क दे रही है गुरु परमात्मां से बढ़ा कियों गुरु हरी ने मुसे आप छपायो परमात्मा तो छपकर बैठा हुँआ था गुरु ने ग्यान दीप दे ताहिं दिखायो लेकिन परमात्मा ने प्रगट करके दिखा दिया हर ने जनम मर अर्धायो परमात्मा ने जनम और मान के क्रमा में उल्जाया गुर योगी करता हैं चुड़ायो चरण दास पर तन्मन वारूं गुरु नतजूं हरिको तजडारूं सहजोबाई की इस मानी में एक बहुत बड़ी बात मिल रही है कि उन्होंने गुरु का मात्म तर्क सहित परमात्मा से कहीं अधिक कह दिया तो बंदो गुरु हैं बड़े गोविंद से करविचार मनमा है हरी सुम्रे सो वार हैं गुरु सुम्रे सो पार इस तरह ये शक्तियां गुरु आपमें उत्मन करता है इसलिए गुरु को बड़ा कह बिन सद्गुरु पावे नहीं कोई कोटन करे उपाए हम इस भवसागर से माया से अपनी ताकत से बिना सद्गुरु के कभी भी पार नहीं हो सकते हैं योग में गुरु का महातम विशेश नहीं है योगी तो कह रहे हैं आप योग करो रास्ता बताता है गुरु योग करो शक अंतर है इसलिए योगमत में साधना को महत हैं संतत्त की जारा में और साहिब ने गुरुत को महत दिया हाला कि गुरु के बिना भौसागर से कोई पार नहीं हो सकता है इसका उल्लेक वाणियों में शास्त्रों में आता है गुसामी जी ने रामैन में सुपष्ट कहा गुर बिन भावन ने दता रहन कोई जो बिरंच शंकर सम होई गुरू के बिना इस संसार सागर से कोई भी नहीं तर सकता है चाहिए बिरंच बिर्मा, शंकर, श्रिप जी क्यों नहो बिना गुरू संसार सागर से कोई भी पाड़ नहीं हो सकता है आखिर ये ताकत का है गुरू क्या देता है नाम गुरू सजीवन नाम बताए जाके बल हनसा घर जाए गुरू एक सजीव नाम देता है जिसके द्वारा ही यह हनसा यह आत्मा अपने देश में जा सकती है जब लगसार नाम ना पाए तब लग जीव भव भटका खाए जब तक सच्चे नाम की प्राप्ति नहीं होगी तब तक यह जीव इस संसार सागर से पार होई ही नहीं सकता है और यह सच्चा नाम बिना सद्गुरू के प्राप्ति ही नहीं किया जा सकता है बड़ी विकर्ट सी दशा है कहरें ये सच्चा नाम बिना सद्गुरू के मिली नहीं सकता है और हम इस संसार सागर से नाम के बिना पार ही नहीं हो सकते है और सार नाम गुरू बिन नहीं पावे पूरन गुरू अकाह समझाए इस नाम के प्राप्ति किसी पोथी में नहीं है किसी ग्रंथ में नहीं है, किसी शास्त्र में नहीं है, किसी वाणियों में नहीं है, ये नाम एक पॉन गुरू आप में सिर्जित करता है, ये हैं कहां, आप में, कितने बड़े कोत्क की बात हैं, हम सब ये कहां है, कैसा है, इस विशे पर बात करूँगा, हम सब शास्त्रों क कि अन्कूल एक बात तो मानने को तैयार हो गया है, मान रहे हैं, कि परमात्मा हमारे अंदर है, इस तत्थे को तो हम सब सुईकार कर रहे हैं, कि परमात्मा हमारे अंदर है, आत्मान ते इश्वरा है, आधिवानियों से भी, वेदों से भी, शास्त्रों से भी, महापुश्यो से भी ये बात इंगित हो रही हैं और समझ में आ रही हैं कि परमात्मा हमारे अंदर हैं पर कोतुक और घोर आश्चर है कि परमात्मा की अंगूती नहीं हो रही है ऐसी क्या बात है दूद में सर्वत रगी है दिखता नहीं है पर व्यापत है ओद परोत है मेंदी में लालमा तो हैं हैं पर दिखती नहीं है एक प्रक्रिया है पीसने की उसके बिना लालमा प्रगट नहीं हो पाईगी उसके अलावा भी एक बात है हाथ पर पीस देने से भी लालमा बहर नहीं आएगी पीसने के बाद हाथ पर इसकिन टच के बद तब लालमा बहर आएगी इस तरह हम नाम पाने के बाद गुर्मुक हो तब ये तद तथ हमारे अंदर एक्टिवेट होगा इसलिए आप देखते हैं माता में बैने गाह शादियों में या किसी आवसर पर तीज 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 वहर पर महंदी रचाती है तो हाथों में पैरों में महंदी लगा कर थोड़ी दिर ऐसे रखती है आदा एक गंटा जब तक इसकिन का सुपर्ष नहीं होगा महंदी को तब तक लालमा नहीं आएगी इसलिए ऐसा इसी तरह पीसी तो ये तो एक क्रिया थी सरफ पीसने से महंदी की लालमा बाहर नहीं आती है इस किंद के संपक्त के बाद ही आती है इस तरह गुरू हमें नाम जब देता है तो उसके बाद में एक प्रक्रिया बताता है केवल आप अनुकरन करना इस पर साहिब ने एक बड़ा सुन्दर शब्द कहा नाम सत्य गुरू सत्य हो आप सत्य जो होए तीन सत्य जब एक हो तो विश्श से अम्रित होए पहली बात कि रहें नाम सच्चा अच्छा नाम भी सच्चा चाहिए गुरू सच्च गुरू भी सच्चा चाहिए सद्गु कौन गुरू सच्चा कैसा सब भी तो कह रहें हम सच्चे हैं साट लाग गुरु भारत वर्ष में रिश्टेड हैं कुछ वैसे भी है तो बहुत गुरु है अस जगमा ही हरे द्रब कच्छ संकट नहीं साहिब ने सतर्क किया कह रहे ताते प्रथम परिक्षा कीजे ता पीछे गुरु दिक्षा लीजे तो भाईव आओ हम देखें कि आखिर ये गुरु सच्चा कैसा बिन सद्गुरु पावे नहीं कोई कोटिन करे वपाए हमस्तत्य की प्राप्ति बिना सच्चे गुरु के करी नहीं सकते हैं साहब ने कुछ भी बाकी नहीं छोड़ा गुरु का करतबे भी बोला शिश्य का करतबे भी बोला कहता हूं हेला गुरु का गुरु और चेले का चेला अर्थार्थ मैं दोनों के लिए नियम बोलके जा रहा हूं गुरु कैसा हो और शिश्य कैसा हो फिरवाणी में आगे कह रहे हैं देखिए कितनी पुष्टी कर रहे हैं इस बात की शिश्य तो ऐसा चाहिए गुरु को सब कुछ दे पर गुरु भी ऐसा चाहिए शिश्य से कच्छू न लें दिखिए एक तरफ कह रहे है शिश्य तो ऐसा चाहिए गुरु को सरवत्र दे सब कुछ दे पर आगे हिदायद दे रहे हैं भाई गुरु भी ऐसा चाहिए जो शिश्च से कछुन ले कह रहे हैं डाइ गुरु भी ऐसा चाहिए अब आ ये गुरु के लक्षन उन्हें अपनी माणी में बड़े सहजभाव से इंगित किये गुरु के लक्षन कहता हूँ सुना हो धीर चितलाए कह रहे हैं भाई मैं गुरु के लक्षन कहता हूँ इसको ध्यान से सुनना पर्थम गुरु हो निर्वासना निर्वासना का भाव विशय न करे विशय तो केवल अज्ञान अवस्ता में होता है जो तत्व ज्यानी हैं, जो आत्म तत्व को प्राप्त कर लेते हैं, वो कभी विशय नहीं कर सकते हैं, संभोग नहीं कर सकते हैं, वो आत्म रूप में इस्तित हो जाते हैं, आत्मा इंद्रियों से परे हैं, शरीर से परे हैं, और विशय अग्यान वस्ता में होते हैं, जब आ देख सकते हैं, अग्यान अवस्ता में देख सकते हैं, निद्रा में, जागरत में सपन नहीं देखा जा सकता, इसी तरह आत्म ग्यानी को वो कभी विशे करेगा ही नहीं, ना अपनी हिस्त्री से, ना पराई से, इसलिए गुरू हो, निर्वास्तना, जिसमें विशे विकार न मच्छोधरी के साथ संबोग किया उसकी तबस्या खत्म हो गई कई बार आप ये भी सुने हैं के इंडर ने गौतम की इस तरी के साथ में कहरन करने गए और विशय करने गए आसक तो करके तो इंडर की शक्तियां कम हो गई अब एक प्रेशन उठा ऐसा क्यों हुआ भाई परा आशर ने हजालों साल तब किया मच्छोधरी के साथ में विशय करने से उसकी पूरी तबस्या खत्म हो गई ये कैसे क्यों खत्म हो गई थोड़ी देर तो विशय किया खत्म हो गई आईए इसको सरहलिक रिद्द करता हूं सरहलिक करता हूं जब भी मनुश्य ग्ञानावस् सरहों के प्राप्त होता है श्यास से उठेजाता है तब तो उसकी विरति उसका पूरा से खत्म हो ग्यान हो जाता है अ और जब विशयक करता है तो ठीक इसी तरह से असर पढ़ता है उसको पूरी भूल बलं आजाए है रिस्मेंतियां आ जाए और वो पूरा स्राइव मंडल जो योग वाला था वो नश्ट हो जाता है कैसे नश्ट होता है जैसे आप देखें किसी आदमी को मिलगी का दौरा पड़ता है दौरा पांच मिनिट के लिए भी पड़े तो उसकी बुद्धी का हरास हो जाता है पूरे हमेशा के लिए बहुत जाला कमपन पता होती है और गर पड़ता है और यह कम पांच दस मिनिट होता है कि बल उसके बाद जब आदमी उठता है तो पहले क्या देखता है माल मैं सबसे पहले वो यह देखता है आंके खोलता है जब उस समय वो बड़ी कठिन परिश्टिती में है आम आदमी का कि नाते हम उसकी साहता करें वो कठिन परिश्टिती में है एक प्याज लें प्याज को तोड़ी हाथ से काटे नहीं और खोलें थोड़ा उसके नात के पास रखें इससे क्या होता है मश्टिश में जो कीटाणू इस दोरे को उत्पन करने वाले हैं वो प्याज की महक से बे अजदिशान तो जाएगा को मिनट में हो जाएगा दो मिनट में हो जाएगा है एक अब देखना जब आदमी करि Easternic नहीं तो से कठिन दोर नहीं सकाथियों इसके लिए वो आश्चरे में आँखों में चारों तरफ देखता है कहा हूँ उसके बाद वो लोगों को देखता है वो पहचानने की कोशिश कर रहा है कोई पहचान का है कि उसे बड़ी हमदर्दी चाहिए भी सहरा चाहिए उतनी देर वो गुम है उसको कुछ भी नहीं पता है वो देखता है चारों तरफ थोड़ी देर में नार्मल हो जाता है वो याद आता है उसको अच्छा मैं इस जगह हूँ और फिर वो उच्छ पढ़ता है चल पढ़ता है आप सोचते हैं वो अच्छा हो गया नहीं हुआ जो मस्तिश की नारियां कंपायमान हुई वो जीवन भर क्या एक असर छोड़ गई उसका चिंतन कोई भी जिसको दोरे की बिमारी है कितना भी बिडिलेंट होगा वो अकलमंद रही नहीं सकता है क्योंकि जो कोश्काओं की शिबरिंग में कोश्काइं बुरी तरह हिल गई जो याद करने की कोश्काइं थी वो डिस्टर्ब हुई जो चिंतन करने की कोश्काइं थी वो डिस्टर्ब हुई इसलिए पांच मिनट के दोरे के अंदर उसकी पूरी बहुदिक शमिता का हरास हो गया ठीक इसी तरह विशह है सेक्स के समय पर जो काल पुरुष की कामदेव की एक ताकत आती है आदमी में प्रविश्ट हो करके जब वो ऐसी एक क्रिया होती है और वो परम उसकी पूरी चेतना अजिस्टर्ब होती है जैसे बेहोश होने के बाद आदमी होश में जब आता है तो उसकी मस्तिष की जो चेत काकत भी कम होगी धूब गर्मी भी कमबरदाश होगी थोड़ा कठिन परिश्रम करेगा तो भी चक्र आजाएगा ऐसा क्यों हुआ क्योंकि जब उसका अप्रेशन किया गया तो उसकी चेतना की कोश्टाओं को कुंद किया गया और बलात बलपूरक उन्हें दबा दिया गया होश में तो आया पर वैसी इसनिती तक वो कोश्टाओं दुबारा नहीं पहुच सकती है जहां तक पहले थी इसलिए जिसका भी अप्रेशन हुआ है वो भी बोल्ड और काफी गहरा नहीं हो सकता है काफी चेतन नहीं हो सकता ह क्योंकि वो एक अचेतन नवस्ता को प्राप्त हो गया जो भी अचेतन नवस्ता को प्राप्त होता है उसकी चिंदन शक्ती याद शक्ती कभी बुलंद नहीं हो सकती है कितना भी बिल्लेंट कितना भी अकलमंद हो आप लोग विचार कर सकते हैं जिन्हों ने भी अप्रेश तो उसकी चिंतन शक्ति पर भी असर पड़ता है इसलिए साहब ने वाणी में कहा जहां भोगता है योग विनाशा जो भी भोग कर रहा है वो कभी भी साधर नहीं कर सकता योग नहीं कर सकता साहब कह रहे हैं गुरू प्रतम हो निर्वासना और संभा हो तो बाल ब्रह्मचार वो लोहे को सरफ सोना बना सकता है अपारस नहीं लेकिन संथ अपने समान कर लेता है इसलिए महाप्रग्यावान पुरुश कभी भी भी विशय की तरफ नहीं जाते हैं तो साहब कह रहे हैं परतम निर्वासना जिसमें विशय विकार नहो दूसरा निर्बंधन गुरू महमाया के मंदनों में नहीं हो वो आत्म ग्यान और महाप्रिग्य हो चुका है इसलिए वो आत्मा को समझ रहा है शरीर के रिस्तों में नहीं आता है अब वो संबुर्ण भिश्व को अपना परिवार मानता है जिसमें भी महमाया है उससे सावधान रहना आपको कभी भी नहीं पार कर पाएगा कल्यूक की बलिहारी कल्यूक की बड़ी बलिहारी गुरुजी अपने जीवनकाल में ही अपने पुत्र को अपना उतराधिकारी करके छोड़ के जा रहा है मेरे साहब की क्या शान है मेरे साहब की क्या शान है मेरे साहब की क्या शान है रोशन ये सकल जहान है मेरे साहब की क्या शान है हूरू साहिब मेरा, मेरा साहिब मेरा हो जो साहीप मेरा, मेरा घ्ट्राइँ साहीप मेरा, हो हु जा विल dau..... वोरो साही पुमीरा मीरा साही पुमीरा वोरो